नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर रिया सिन्हा आपके साथ है। पूरे बिहार में बाढ़ का कहर जारी है। लगातार तस्वीरें हमने आपको दिखाई है। बेतिया, वेस्ट चंपारण, फिर सभी इलाकों में बाढ़ का कहर बहुत ही गंभीर रूप से जारी है। ऐसे में हम आपको मुजफ्फरपुर की एक घटना बताएंगे जो कि इमोशनल भी है और काफ़ी भयानक भी है। आपको बता दें कि वह मदद की गुहार लगाता रहा और उस व्यक्ति को डूबता हुआ लोग देखते रहे, वीडियो बनाया, वीडियो वायरल किया। घटना मुजफ्फरपुर के सिकंदरपुर की है, जहां के ओपी क्षेत्र का क्षेत्र में एक कार्टून कारीगर की मृत्यु हो गई है पानी में डूबने की वजह से। लगातार ऐसी खबरें पूरे बिहार से आ रही है कि पानी में डूबने से कई लोगों की मृत्यु हुई है। अब हम कोरोना क्या की क्या बात करें, कोविड के अलावा भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो पूरे देश में, प्रदेश में घट रही है। बाढ़ है, महंगाई है और उसके अलावा हमने आपको महाराष्ट्र की भी खबर बताई कि किस तरीके से मुंबई में भी लैंडस्लाइड हुए हैं और अब बिहार में भी लगातार ऐसी खबरें देखने को मिल रही है। यह व्यक्ति का नाम, इस व्यक्ति का नाम है दीपक कुमार। इनकी उम्र 35 वर्ष की है और हुआ ये कि बाढ़ के पानी में ये नहाने गए और देखते ही देखते एक गहराई में चले गए। जब गहराई में गए तो इन्हें एहसास हुआ कि अब ये डूब जाएंगे। तब ये मदद की गुहार लगाते हैं, हाथ दिखाते हैं, पैर दिखाते हैं, लेकिन मजाल है कि कोई इन्हें बचाने आता है। यहाँ पर ह्यूमैनिटी शर्मसार हो जाता है, या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि हो सकता है सिचुएशन ऐसा होगा कि किसी को नहीं आता हो तैरना, लेकिन ये कहाँ की बात हो गई कि आप उसकी वीडियो बनाते रहे, आप उसे देखते रहे, नहीं किसी को मदद के लिए बुलाया, वीडियो बना के वायरल कर दिया। आपको बताएं कि कार्टून बनाने वाला यह कारीगर था और जोगिया मठ में कार्टून बनाने का काम करता था और ठेला का पर फेरी का सामान भी बेचता था। शनिवार की शाम वो काम पर करने के बाद घर से लौट रहा था। सीढ़ी घाट के पास ठेला लगाकर पानी में नहाने चला गया, लेकिन उसे गहराई का अंदाज़ा नहीं था और ठीक से तैरना भी नहीं आता था। गहरे पानी में वो डूबता चला गया और उसके बाद छटपटा हुआ छटपटाता हुआ बिहार बाहर निकलने की कोशिश करता रहा। वह जोर जोर से चिल्लाया भी। वहाँ कुछ लोग थे भी। युवक का वीडियो बनाना वो लोग शुरू कर देते हैं, किसी को मदद के लिए नहीं बुलाते हैं और कोई उसकी मदद के लिए आगे नहीं बढ़ता है, क्योंकि पानी की गहराई अधिक थी। पुरजोर कोशिश करने के बाद वो पानी में डूब जाता है और इसके बाद सभी लोग वहाँ से चले जाते हैं। जब रात को परिजन तलाश करने निकलते हैं तो खोजबीन करते करते सुबह हो जाती है। तभी उन लोगों को सूचना मिलती है कि एसएसपी कोठी के पीछे पानी में एक शव बरामद हुआ है। परिजन वहां पहुंचते हैं तो देखते हैं कि पुलिस और स्थानीय लोग की भीड़ जमा है। शव को देखकर पहचान की गई। पानी से शव निकालने के बाद पुलिस ने पोस्टमार्टम के लिए शव को भेज दिया। ओपी प्रभारी हरेंद्र कुमार ने बताया कि मृतक के शरीर पर कोई जख्म या निशान नहीं मिले। पानी में डूबने से ही इस व्यक्ति की मृत्यु हो गई और अब उसी व्यक्ति का वीडियो वायरल भी हो रहा है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही और भी खबरों के लिए बने रहें न्यूज़ पीआर के साथ।